Hello everyone, welcome back to the channel. आज के वीडियो में हम आपको ऐसे दो मेथड बताने वाले हैं जिनको यूज़ करके आप अपने पैन और आधार का स्टेटस चेक कर सकते हैं कि दोनों आपस में लिंक हैं या नहीं। पैन और आधार को लिंक करना सभी लोगों के लिए मैंडेटरी है, लेकिन चार तरह के लोग यहाँ पर स्पेसिफाई किए गए हैं जो कि एग्जेम्प्ट हैं पैन और आधार को लिंक करने से। कौन वो चार लोग होंगे उसका वीडियो चैनल पर कल ही अपलोड किया था, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इन चार लोगों के अलावा बाकी जितने भी तरह के लोग हैं सभी के लिए पैन और आधार को लिंक करना मैंडेटरी है। इन केस आपने पैन और आधार लिंक नहीं किया 31 मार्च 2023 तक तो आपका पैन इनएक्टिव हो जाएगा। पैन को दोबारा से एक्टिवेट करवा सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको कुछ चार्जेस देने होंगे। फिलहाल इसके लिए कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है कि किस तरह से एक्टिव करवाना होगा और कितने चार्जेस यहाँ पर देने पड़ेंगे। पैन आधार की लिंकिंग का स्टेटस चेक करके आप ये जान सकते हैं कि आपका पैन और आधार आपस में लिंक है या नहीं। अगर लिंक नहीं है तो आप लेट फीस के साथ उसे लिंक कर सकते हैं और कैसे करना है चैनल पर वीडियो अपलोड है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए देखते हैं कि किस तरह से आपको चेक करना है कि आपका पैन और आधार आपस में लिंक है या नहीं। तो पहला मेथड तो इनकम टैक्स की वेबसाइट पर है। इनकम टैक्स की वेबसाइट जो कि होती है income tax dot G O V dot in, इस पर आपको लेफ्ट हैंड साइड में मिल जाता है क्विक लिंक्स, जहां पर आपको एक ऑप्शन मिलता है लिंक आधार का। यहां पर आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से इंटरफेस ओपन होता है, जहां पर आपको आधार से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताई गई हैं। यहाँ इंफॉर्मेशंस में आप एक बार ये रीड कर लीजिएगा तो आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिल जाएगी। इसके बाद अगर आपको अपना स्टेटस चेक करना है तो आपको यहाँ पर अपना पैन देना है, यहाँ पर अपना आधार नंबर देना है और वैलिडेट पर क्लिक कर देना है। आपका पैन और आधार आपस में लिंक है या नहीं, यहाँ पर मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा और आप चेक कर सकते हैं। चलिए हम अपना पैन और आधार यहाँ पर डाल लेते हैं और देखते हैं किस तरह से यहाँ पर मैसेज फ्लैश होगा। हमने यहाँ पर पैन और आधार दोनों एंटर कर दिए हैं। अब हम वैलिडेट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मैसेज आ गया है, your PAN is already linked to given Aadhaar. Okay है, इसे क्लोज कर देते हैं, मतलब आपका पैन और आधार लिंक है। इन केस आपका पैन और आधार आपस में लिंक नहीं है तो यहाँ पर आपसे पेमेंट के लिए पूछेगा और कहेगा कि पैन और आधार लिंक नहीं है, इसलिए आपको यहाँ पर पेमेंट करना होगा लेट फीस का। आपको एनएसडीएल की साइट पर जाकर चालान नंबर 280 के अंदर लेट फीस का पेमेंट करना है, जो कि जून तक है पाँच सौ रुपये और जून के बाद हो जाएगी हज़ार रुपये। किस तरह से ये प्रोसेस किया जाएगा पूरा हमने वीडियो में एक्सप्लेन किया है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो पहले आपको पेमेंट करना है और चार से पाँच दिन के बाद आपको यहाँ पर अपना पैन और आधार डाल के वैलिडेट करना है, आपका पैन और आधार आसानी से लिंक हो जाएगा। तो ये तो था फर्स्ट मेथड, और इस मेथड में एक प्रॉब्लम क्या आएगी कि अगर आपको अपना आधार नंबर नहीं पता है तो आपको आधार नंबर देखना पड़ेगा या फिर आपको अपना कार्ड ढूंढना पड़ेगा कि आपको यहाँ पर आधार नंबर देना है। दूसरा मेथड बहुत इजी है जिसमें कि आपको आधार नंबर नहीं देना है, सिर्फ पैन नंबर डाल के ही आप चेक कर सकते हैं कि आपका पैन और आधार लिंक है या नहीं। तो चलिए देखते हैं दूसरा मेथड। उसके लिए हम गूगल पर जाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर हम टाइप करेंगे PAN Linking Status. अब यहाँ पर सबसे पहले आपके पास साइट आ गई है pan dot U T I dot com की। इस पर हम क्लिक करेंगे, Pan Aadhaar Linking चेक यहाँ पर लिखा हुआ है, क्लिक करेंगे और यहाँ पर इस तरह से ये फैसिलिटी ओपन हो जाती है। यहाँ पर आपको अपना पैन नंबर देना है, इसके बाद डेट ऑफ बर्थ देनी है और कैप्चा डालकर आपको सबमिट कर देना है। तो आपको पता चल जाएगा कि आपका पैन और आधार लिंक है या नहीं। तो हम सेम पैन नंबर और आधार के साथ ये काम कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं मैसेज किस तरह से फ्लैश होगा। सबमिट करने के बाद आपको इस तरह से मैसेज दिखेगा, Aadhaar is already linked to PAN. यहाँ पे ओके कर देते हैं, हमारा पैन और आधार आपस में लिंक है। इसके बाद यहाँ पे साइड में इंस्ट्रक्शंस भी दिए हुए हैं कि अगर आप दूसरे मेथड के थ्रू ट्राई करना चाहते हैं तो वो मेथड आपको इनकम टैक्स की वेबसाइट पर मिलेगा, जो कि हम फर्स्ट मेथड में देख चुके हैं। यहाँ पर इन्होंने लिंक दिया हुआ है वेबसाइट का, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आप सीधे Pan Aadhaar Link वाले पेज पर पहुँच जाएंगे और वहाँ पर आप अपना पैन और आधार एंटर करके चेक कर सकते हैं स्टेटस, जैसे कि हमने अभी फर्स्ट मेथड में आपको दिखाया था। पैन और आधार को अगर आपने अभी तक लिंक नहीं किया है तो कैसे लिंक करना है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। 31 मार्च 2023 लास्ट डेट है और जून तक अगर आप लिंक कर लेते हैं तो पाँच सौ रुपये की लेट फीस देनी पड़ेगी, लेकिन अगर जून के बाद करते हैं तो हज़ार रुपये की लेट फीस लगेगी। इसके साथ ही 31 मार्च 2023 को डेट एंड हो जाएगी और अगर आपने लिंक नहीं किया है तो आपका पैन डीएक्टिवेट हो जाएगा। होप कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा। So thank you so much for watching this video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much for watching this video. Stay safe and healthy. Bye bye.